परदा मंतरी आवास योजन्या के तहट ग्रामीड शेत्र के कच्चे मकानों तथा जोपडी में रहने वाले सभी परिवारों को पक्का आवास देने का प्रावधान है। परदा मंतरी आवास नबनने से जैदेवी सहीत पचास मुसवर परिवारों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। इसे खेते समारे गए, काटे भी नए, कुकूर चला जातें, कुकूर खाई लेतीं, तब फिनका रहे का बनाई, उसनों घर दुआ रहे तो बंद कई देई, काइदे से, आवास बन जाए, कीरा बिच्छी से बच जाई, लड़िकन बच्चन के, बिच्छी हावार बिच्छ गोड़े मार दे रहे, दूतीन दिन लेक परषान रहे, परधान कहा हम गए, परधान अवास देई, तब परधान कहा थे, कुछ ओता रहे तो बनाई, जब वोट लेगे क्रहत कहीं, ना बाउटर दिश्ट में, तब परधान कुछ नहीं बोला थे, काउन योजना पुरान परद्धान में आए हम सो जो हता रहीगे कि अम मेले अवास, वो हुम नहीं मिला रासन काड बनाना उखाई, नहीं पुरा नहीं परद्धान में मिला, तब कमर जुक्तिकरी खमस होने के आवास मिलाई. हमार दिक्ट यहां भाग के घर्दुगान नहीं है, अवास मिले चाहे, साहे माड़ाई मुची होता है, बहता है कीर्या बिच्छी निकलता है, तो लड़ीका लेकी पेड़े रूख रुखतर भागी थे। परद्धान का इजाईद साहे मार मार कर रहा थे, काज दे इम शाहर मड़ा इम बिताई ले इत्टू का आदेखाई के अनो पानिक साधन नावासिक साधन बा लोहिया गाउं बन गया है साहे यहां पर उनना नाई कुछ मीद लियता है मैं और मैं समदा चाहता है इन सभी परिवारों का आवास बने ताकि इनकी समस्या दूर हो सके मैं वीडियो देखने वाले सभी दर्सकों से अपील करता हूँ कि आप लोग अबोली बला के वीडियो जिनका मुवाइल लंबर 94, 58, 68, 20 पर कॉल कर दबा बनाए ताकि इन सभी मुस्वर परिवारों का आवास बन सके मैं निल कुमार बदूमी मुता परदेश से इंडिया नहर के लिए